है एलो प्रेंट्स आएम डॉक्टर शर्वरी इनामदार आप सबको मेरा साधर प्रणाम आज हम बात करेंगे प्रोटीन के बारे में क्या प्रोटीन सप्लिमेंट लेना जरूरी है? क्या जादा प्रोटीन खाने से मेरी किड्नीज फेल हो जाएंगी? यह प्रोटीन से मुझे kidney stones होंगे कौन सा protein है जो high quality protein होता है इन सारे सवालों के बारे में आज हम जानेंगे हम सबने बच्पन से सुना है कि first class quality protein जो है वो हमारे लिए बहुत important होता है नए cells का निर्माण करना hormones और enzymes बनाना और mainly growth and repair का काम करना ये सब important अगर आप हर रोज जिम जा रहे हो या कोई और एक्सराइज कर रहे हो या किसी स्पोर्स में हो या फिर कोई कारणवश आप एक्सराइज के लिए टाइम नहीं निकाल पा रहे हो आपके घर में बच्चे हैं, एल्डरली लोग हैं इन सब को हर रोज first class quality protein की जरूरत होती ही है ध्यान से सुनिए, अगर आप दो वक्त पूरा nutrition से भरपूर खाना खा रहे हो, तो आपको किसी भी protein के supplement की जरूरत नहीं होती, अगर आप vegetarian हो तब भी कौनसे conditions में protein supplement necessary हो जाता है, वो तो हम देखेंगे ही, पहले देखते हैं कौनसे है वो first class quality protein sources जो आपके खाने में हमेशा होने चाहिए वो है पनीर, cheese, whole eggs, organ meat, fish या फिर कोई भी प्राणी जन्य पदार्थ क्या ज्यादा protein युकता आहर से किसी की kidneys fail हो सकती है? तो पूरे concentration के साथ सुनिये हमारे देश में kidney diseases का या dialysis का सबसे बड़ा reason है diabetes और hypertension जैसा कि हमने देखा ये दोनों भी metabolic disorders है यानि कि भारत में maximum लोगों की kidneys fail हो रही है जादा carbohydrate की वज़े से ना कि जादा protein की वज़े से तो अगर आप natural saturated fat और good quality protein से युकता nutritious food का 7 कर रहे हो तो आपको protein की वज़े से kidney failure का डर होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है kidney stone के patients में water और minerals का metabolism ज़ादा matter करता है तो आईए देखते हैं कौन है ऐसे लोग जिनको protein supplement लेना जरूरी हो जाता है कुछ लोग होते हैं जिनें बहुत सारा muscle बढ़ाना होता है मैं strength की बात नहीं कर रही हूँ मतलब कुछ ऐसे लोग होते हैं जिने body weight सेम रखके strength बढ़ानी होती है या फिर muscle बढ़ाना होता है कुछ लोग ऐसे होते हैं जिने fat loss करना होता है और muscle gain करना होता है या फिर कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जिनको सिर्फ fat loss करना होता है इन में से किसी को भी प्रोटीन सप्लिमेंट की जरूरत नहीं है आप अगर रोज वेट ट्रेनिंग कर रहे हो तो भी अगर आपका दो वक्त का खाना सही है तो आपको किसी भी प्रोटीन सप्लिमेंट की जरूरत नहीं होती मैं उनकी बात कर रही हूँ जो weight train कर रहे हैं और जिन्हें kilos में muscle बढ़ाना है जैसे की 15 kilo, 20 kilo ऐसे बहुत बड़े मातरा में उन लोगों के लिए protein supplement उपयोगत साबित होता है या फिर कुछ conditions में आप अपना खाना साथ नहीं carry कर पाते आपको जहाँ पर हो वहाँ पर अगर nutritious food available ही नहीं है तो आप protein supplement का इस्तमाल कर सकते हो coconut oil या घी के साथ market में बहुत सारे protein supplements available है जिसे soya भी इनके होते हैं, egg albumin के होते हैं, weight gainers होते हैं या फिर mass gainers हैं, meal replacement formulas हैं इन सब में अगर आपको ऐसा supplement चाहिए कि जो first class quality protein है तो weight supplement, weight protein is the best option remember, whoever says whatever to you if you don't want to gain humongous amount of muscle like in several kilograms, you don't need a single protein supplement ever आओ, हम सब मिलके थाली में से खाना खाए ना की किसी जार में से let the jar be an emergency food and not the day-to-day need thank you आपकान पाए आप हैं आपकान आपकान प्रव्स कर देद में से यदोभशना आपकान'